भक्तों, चमचों, चूहों का नहीं, भगत सिंहों का देश है। ये ब्रह्म के उपासकों, ALLAH ke Bando ka Desh है। यहाँ दिल्ली का रास्ता खेतों से होकर जाता है। ये एसी में सड़े मुर्दों का नहीं, फुटपाथ पे पड़े जिंदों का देश है। ये भारत माता के जय के नारों, जय हिंदों का देश है। ये अमन से साथ रहने वाले बाशिंदों का देश है। यहाँ जहर थूकने वाले को थूक कर चाटना पड़ता है। ये लटकने से पहले मुस्कुरा कर चूमे जाने वाले फांसी के फंदों का देश है। ये चील गिद्धों कौवों का नहीं, कबूतरों का देश है। आपको क्या लगता था ये संतरों का देश है? ये आयतल कुर्सी का ऋग्वेद के मंत्रों का देश है। ये सत्ता के सिकंदरों का नहीं, जनता के कलंदरों का देश है। ये ALLAH से डरने, रसूल से इश्क करने वालों का देश है। ये पत्थर को भी ईश्वर मानने वालों का देश है। ये बुद्धू से बुद्ध तैयार करने वालों का देश है। ये डूब कर प्यार करने वालों का देश है। ये पूजा का प्रसाद मांग कर खाने वाले मुसलमानों का देश है। ये मुसलमानों से फुकवा कर बीमारों को पानी पिलाने वालों का देश है। ये सवा लाख को लंगर में खिलाने वाले और सवा लाख से अकेले लड़ जाने वालों का देश है। ये तानाशाहों को उनके घुटनों पर लाने वालों का देश है। मैं हिंदू था, हिंदू हूँ, हिंदू हमेशा रहूंगा, मगर आजीवन मुसलमानों के लिए लड़ता रहूंगा। मैं बकरा हूँ, कब तक बिना चीखे कटता रहूंगा। सच लिखता हूँ मगर कब तक बिना बिके लिखता रहूंगा। एक दिन पट्टा लगेगा। मैं तब महज कुत्ता रहूंगा मगर भूखता रहूंगा। टांगे उठाकर सितमगर के घर के बाहर मुंह बीप बीपता रहूंगा। आप काटिए गला, मैं मिमियाऊंगा नहीं, हंसता रहूंगा। वो अपने धर्म को बचाने के लिए करबला में मरता रहेगा, मैं अपने मजहब को बचाने के लिए धर्म युद्ध लड़ता रहूंगा। वो कब तक अपनी देशभक्ति प्रूफ करने के लिए ऐ मेरे वतन के लोगों वाला रिंगटोन लगाता रहेगा। मैं कब तक अजान की आवाज से ऊंची आवाज में आइटम नंबर्स बजाता रहूंगा। वो कब तक गुड्डू बिट्टू जैसे नामों में अपना पूरा नाम छुपाता रहेगा। मैं कब तक अपना पूरा नाम लेकर जोर से अपना सर, सर नेम बताता रहूंगा। वो कब तक इंडिया पाकिस्तान के मैच के वक्त गुनहगार बना फिरता रहेगा। मैं कब तक बिना बात के नारंगी पहनकर सब्जी बाग जाने से डरता रहूंगा। वो कब तक पंक्चर बनाने वाले की इमेज से लड़ता रहेगा। मैं कब तक गुफापुत्र जैसी लैंग्वेज सुनता रहूंगा। वो कब तक अपने छत से पानी चूते झोपड़े में अपने कागजात बचाता रहेगा। मैं कब तक भगवान की फोटो देखने के बाद ही किसी होटल में खाता रहूंगा। वो कब तक टिफिन बॉक्स खोलने के पहले वाले डर से लड़ता रहेगा। मैं कब तक फलनवा का गला काटकर फेंक दिया था वाला झूठा किस्सा गढ़ता रहूंगा। वो कब तक फ्राइडे को ऑफिस से दोपहर को बाहर जाते वक्त शर्मिंदा रहेगा। मैं कब तक सोचता रहूंगा कि फिफ्टी फिफ्टी हो गए वो तो मैं कैसे जिंदा रहूंगा। वो कब तक ईश्वर एक है दोहराता रहेगा।
मैं कब तक मेरा वाला तेरे से बेस्ट है चिल्लाता रहूँगा। वो कब तक जिन्ना के जिन से डरता रहेगा। मैं कब तक उसकी माइनॉरिटी होने के बावजूद मिली कामयाबी से चिढ़ता रहूँगा। वो कब तक जुलूसों की भेंट चढ़ता रहेगा। मैं कब तक गुंबद पे एठ चढ़ता रहूँगा। वो कब तक हरा कुर्ता थोड़ा लाउड है कहता रहेगा। मैं कब तक फ्राइडे को इन लोगों के एरिया में कितना क्राउड है कहता रहूँगा। वो कब तक मैं अरब से नहीं आया हूँ कहता रहेगा। मैं कब तक उसके घर में कभी नहीं खाया हूँ कहता रहूँगा। वो कब तक काफिर का मतलब सब हिंदू नहीं है कहता रहेगा। मैं कब तक सूरज तो हिंदू है मगर चाँद शायद हिंदू नहीं है कहता रहूँगा। वो कब तक बस कबाब खाने के कारण खराब कहलाता रहेगा। मैं कब तक पटेल और नेहरू को लड़वाता रहूँगा। वो कब तक कपड़ों से पहचाना जाता रहेगा। मैं कब तक मज़ारों पर धागा बांधते जाता रहूँगा। वो दीन से दूर रहकर कब तक मुसलमान रहेगा। मैं ईमान से दूर रहकर कैसे सनातन रहूँगा। वो मर भी रहा होगा तो सिरहाने कुरान रहेगा। मैं कब तक हिंदुस्तान में बने मिनी पाकिस्तान से परेशान रहूँगा। बब्बन मियाँ कब तक बाबर के नाम पे सहता रहेगा। मैं कब तक स्टेशन के नाम बदलकर नेशन का काम करने से बचता रहूँगा। वो कब तक रोजा अकेले करेगा और इफ्तार में मुझे बुलाता रहेगा। मैं कब तक हिंदू जाग उठाऊं बोलूँगा और पटाखे जलाता रहूँगा। वो कब तक टोपी पहनने, दाढ़ी रखने के लिए जजिया चुकाता रहेगा। मैं कब तक ये देश तालिबान न बन जाए बोल पब्लिक को चू बी बी बनाता रहूँगा। वो अगर नमाज नहीं करेगा, कुरान नहीं पढ़ेगा तो कब तक ईमान बचाता रहेगा। अगर मैं मर्म ही ना समझा, कर्म ही को धर्म ना समझा तो कब तक मृत्यु भोज खाता रहूँगा। मेरा नाम अमित चौधरी है, पसंद आए तो शेयर करें। जय हिंद।